हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग। आज मैं आपको CBSE और UP Boards की third poem a tiger in the zoo, जिसे वेल्स पोएट और short story writer Leslie Norris ने लिखा है। उन्होंने इस पोएम में प्राकृतिक परिवेश में बाघ और जू में पिंजरे में बंद बाघ को कंपेयर किया है। बहुत ही खूबसूरत पोएम है और through this poem, uh, he delivers a message. He poet कह रहे हैं फर्स्ट स्टेंजा में, he stalks in his vivid stripes the few steps of his cage on pads of velvet quiet in his quiet rage. Well, stalks मतलब होता है टहलना, विविड ब्राइट और क्लियर, स्ट्राइप्स का मतलब होता है धारियां। ए फ्यू स्टेप्स कुछ कदम, ऑफ हिज केज अपने पिंजरे के कुछ कदम। यहाँ पर अपने पिंजरे के कुछ कदम का मतलब है उसके पिंजरे में स्पेस कम है, वहाँ पर वो कुछ ही कदम टहल सकता है। Well, on pads of velvet quiet, pads पैरों के उसके पंजे का निचला हिस्सा जो बहुत ही मखमल जैसा होता है, तो उसके मखमली पंजों पर, इसका लाइन का मतलब है वेलवेट क्वाइट, क्वाइट का मतलब है पूरी तरह मखमल के पंजों पर, जो उसके निचला हिस्सा होता है पंजे के नीचे का जो बहुत ही मखमली होता है उसको इशारा किया गया है यहाँ पर। In his quiet rage, quiet मतलब यहाँ पर साइन शांत, और रेज का मतलब होता है क्रोध। मतलब वो जब पिंजरे में है तो वह शांत क्रोध में है। शांत क्रोध कैसा होता है कि वो बहुत ही ज़्यादा, अ, टेरिफाइंग होता है, तो लेकिन इस समय जू में वो बहुत ही हेल्पलेस है, वह कुछ कर नहीं सकता, क्रोध में है और वो कुछ नहीं कर सकता, इसलिए उसको शांत बताया है पोएट ने। सो इससे फर्स्ट स्टेंजा का अर्थ हुआ वह अपने शांत क्रोध में मखमली पंजों पर अपने पिंजड़े में कुछ कदम अपनी चमकदार स्पष्ट धारियों में टहलता है। वेल, तो यहाँ पर उसे जू में जो पिंजरा है उसमें उसकी जो पोजीशन है उसको दिखाया है। कवि कह रहा है कि वह चीता अपनी स्पष्ट धारियों में है और वह अपने शांत क्रोध में अपने मखमली पंजों पर अपने पिंजड़े में कुछ कदम टहलता है। फर्स्ट स्टेंजा में यह बताया। सेकंड स्टेंजा में पोएट कहते हैं he should be lurking in shadow, he should be lurking in shadow. Lurking का मतलब होता है छुपे हुए या घात लगाए हुए। Sliding through long grass, sliding माने सरकते हुए, through the long grass near the water hole. यहाँ वाटर होल का मतलब है जल के स्रोत के पास, जल के स्रोत, चाहे वो नदी हो, तालाब हो या कोई सा भी झरना हो, उसके पास। Where plump deer pass, plump का यहाँ पे मतलब होता है फैट, डियर माने हिरन, पास गुजरते हैं। तो सेकेंड स्टेंजा में पोएट बोल रहा है कि वो जो टाइगर जो है, जो अपने केज में है, उसे इस समय he should be lurking in shadow sliding through long grass near the water hole where plump deer pass, मतलब उसे जल स्रोत के पास जहाँ से मोटे ताजे हिरन गुजरते हैं के पास लंबी घासों में सरकते हुए और परछाई में घात लगाए हुए होना चाहिए। वेल, तो सेकंड स्टैंजा मतलब समझ गए। सेकंड स्टैंजा में पोइट ने कहा है कि वह अंधेरे में घात लगाए हुए हो और लंबी लंबी घासों से रखते हुए हो, जहाँ पानी का स्रोत हो और वहीं से जहाँ से मोटे ताजे हिरन गुजरते हों, उसे ऐसा करना चाहिए। This is the third stanza of this poem. यहाँ पर भी कवि बोल रहे हैं, पोएट बोल रहे हैं, he should be snarling around houses at the jungle's edge, baring his white fangs, his claws, terrorising the villagers. Snarling का मतलब होता है दहाड़ना, अराउंड हाउसेस घरों के आसपास, एट द जंगल एज जंगल के किनारे पर, जंगल के किनारे, बेरिंग, बेरिंग का मतलब तो दिखाते हुए, his white fangs his claws अपने सफ़ेद मजबूत दांतों को, अपने पंजों को दिखाते हुए, terrorising the village, village, villager और गांव वालों को भयभीत करते हुए। तो मीनिंग पता पड़ गई। तो ओवरऑल थर्ड स्टेंजा का अर्थ निकला, उसे गांव वालों को भयभीत करते हुए, अपने पंजों को, अपने सफ़ेद दांतों को दिखाते हुए जंगल के किनारे घरों के आसपास दहाड़ते हुए होना चाहिए। यहाँ पर भी उन्होंने जंगल में उसे क्या करना चाहिए उसको डिस्क्राइब किया है। Well, now fourth stanza point to point पढ़ते हैं। But he is locked, he has locked in a concrete cell, his strength behind bars, stalking the length of his cage, ignoring, ignoring visitors. लेकिन वह कंक्रीट सेल में लॉक है, बंद है, हिज स्ट्रेंथ बिहाइंड बार्स, और उसकी शक्ति सलाखों के, बार्स का मतलब होता है सलाखों, सलाखों के पीछे। मतलब टाइगर इस समय एक कंक्रीट सेल में बंद है और उसकी जो ताकत है वह सलाखों के पीछे है। वहां पर वो कैसा है, stalking the length of his cage, ये वही वाला, अ, लाइन आ गई कि वह अपने पिंजड़े में कुछ दूरी तक टहलता है और इग्नोरिंग विजिटर्स, आने जाने वालों की अनदेखा करते हुए वह अपने पिंजड़े में कुछ दूरी तक टहलता है, क्योंकि उसकी जो ताकत है वो सलाखों के पीछे है और वह कंक्रीट सेल में बंद है। He आपको पता है इस पोएम में ही का यूज Tiger के लिए किया गया है। He hears the lost voice at night, he hears the last voice at night. The patrolling cars, मतलब लास्ट वॉइस किसकी है? पेट्रोलिंग कार्स की। पेट्रोलिंग कार्स मतलब गश्त लगाने वाली कार की। एंड स्टेयर्स, स्टेयर्स मतलब एक टक देखना, घूरना, एक टक देखना। With his brilliant eyes at the brilliant stars. तो लास्ट स्टेंजा में पोएट कहते हैं कि वह रात में अंतिम आवाज को सुनता है। वो अंतिम आवाज किसकी होती है? पेट्रोलिंग कार्स की, मतलब गश्त लगाने वाली कार की। एंड स्टेयर्स घूरता है या एक टक देखता है, विद हिज ब्रिलियंट आईज, अपनी चमकदार आंखों से, एट द ब्रिलियंट स्टार्स, चमकदार सितारों की ओर। तो वह अपनी चमकदार आंखों से चमकते हुए सितारों की ओर या चमकदार सितारों की ओर देखता है। अब हम Poetic devices की बात करते हैं। इस फर्स्ट स्टेंजा में आपने देखा होगा यहाँ पर ही का यूज़ किया गया है। ही का यूज़ किया गया है मतलब यहाँ पर Tiger को as a human being present किया गया है। जब किसी नॉन लिविंग थिंग को या किसी जानवर को, किसी एनिमल को इंसान बनाकर रिप्रेजेंट किया जाता है तो वहाँ पर पर्सोनिफिकेशन होता है, पर्सोनिफिकेशन। वेल, अब यहाँ पर आप देखो फर्स्ट लाइन में बहुत ही सारे Poetic devices का यूज़ किया गया है। इसमें सबसे पहले आप देखो एस स्टार्टिंग में है और यहाँ पर भी एस स्टार्टिंग में है। जब कोई कॉन्सोनेंट साउंड इस, अ, वर्ड्स की इनिशियल, अ, मतलब बिगिनिंग में होता है, बिगिनिंग में होता है तो वहाँ पर क्या होता है, एलिट्रेशन होता है। तो इन दो में एस, अ, सा साउंड जो है, स्ट्राइप्स, अ, जो सा साउंड है वो स्टार्टिंग में है, तो यहाँ पे एलिट्रेशन हो गया। फिर दूसरा देखिए कि सा साउंड कितनी बार रिपीट हुआ, यहाँ पर हुआ, यहाँ पर सा आया, स्ट्राइप्स यहाँ पर दो बार आया, फिर यहाँ पे हिज आया और यहाँ पे स्टॉक्स यहाँ पे आया। तो यहाँ पर कॉन्सोनेंस भी है। जब कॉन्सोनेंट साउंड एक ही लाइन में कई बार रिपीट होता है, रिपीटेशन ऑफ कॉन्सोनेंट साउंड, तो उसे हम क्या बोलते हैं, कॉन्सोनेंस। तो यहाँ पर कॉन्सोनेंट साउंड भी रिपीट हुआ है कई बार। और एलिट्रेशन क्यों है, क्योंकि दो वर्ड्स ऐसे हैं जिनके, अ, स्टार्टिंग साउंड जो है सेम है, तो यहाँ पे एलिट्रेशन हो गया। वेल, अब बात करते हैं एसोनेंस की। तो फर्स्ट लाइन में ही एसोनेंस भी है। एसोनेंस क्या होता है, रिपीटिशन ऑफ वोवेल। तो आप देखो यहाँ पर आई, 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 ठीक है। तो साउंड से देखते हैं, स्ट्राइप्स यहाँ पर साउंड चेंज हो गया है। He stalks in his vivid stripes, तो ये साउंड चेंज है, तो यहाँ पर इतनी बार ई साउंड निकल रहा है, तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि एसोनेंस है। वेल, नेक्स्ट बात कि फर्स्ट लाइन में यहाँ पर कोई पंक्चुएशन मार्क नहीं है, सो यहाँ पर इंजाममेंट है।
ठीक है, एंजामेंट आपको पता है जब, अ, लाइन के लास्ट में अगर कोई पंक्चुएशन मार्क ना हो, अ, तो वहाँ पर एंजामेंट होता है, तो इसमें एंजामेंट भी है। On pads of velvet quiet, यहाँ पर से, अ, चीते के पंजों को वेलवेट मतलब मखमल का बताया है, मखमल बताया है। तो यहाँ पर डायरेक्ट मतलब मखमल जैसा नहीं बताया, मखमल का बताया है। तो यहाँ पर हम कह कहेंगे कि यहाँ पर मेटाफर का यूज़ हुआ है। अगर मखमल जैसा बताया होता तो सिमिली होता, बट इन्होंने मखमल जैसा ना बताकर मखमल ही बताया है, तो यहाँ पर क्या है, मेटाफर है। ठीक है, लास्ट लाइन देखो, इन हिज क्वाइट रेज, यहाँ पर क्वाइट मतलब शांत, रेज मतलब क्रोध, ये दो अपोजिट क्वालिटी हैं। कैसी क्वालिटी है? अपोजिट मतलब कि विपरीत विचार है। जब विपरीत विचारों को या अपोजिट क्वालिटी को एक ही सेंटेंस में साथ साथ रखा जाता है तो उसे ऑक्सीमोरॉन कहते हैं। ठीक है, अब सेकेंड स्टेंजा हम देखते हैं, यहाँ पर भी पर्सनिफिकेशन है। वेल, यहाँ पर कोई पंक्चुएशन मार्क नहीं है, यहाँ पर कोई पंक्चुएशन मार्क नहीं है, तो यहाँ पर एंजामेंट है। लास्ट लाइन में प्लम्प और डियर, प्लम्प डियर पास, तो ये प्लम्प और पास का जो इनिशियल साउंड है, स्टार्टिंग साउंड है, सेम है। तो आपको पता है कि जब, अ, वर्ड्स के इनिशियल या स्टार्टिंग साउंड सेम होते हैं, कॉन्सोनेंट साउंड सेम होते हैं, तो वहाँ पर कौन सा, अ, Poetic device होता है? Alliteration. Okay, now next third stanza, यहाँ पर क्या दिया है, यहाँ पर कोई भी पंक्चुएशन मार्क नहीं है, तो एंजाममेंट हो गया, एंजाममेंट। वेल, और यहाँ पर आप जो थर्ड लाइन देखेंगे, यहाँ पर आई साउंड जो है वो रिपीट हुआ है। तो जब वोवेल साउंड रिपीट होता है तो वहाँ पे क्या होता है, रिपीटेशन ऑफ वोवेल क्या होती है, वोवेल है ना, कॉन्सोनेंस होती है, और repetition of consonant sound consonance होता है। ध्यान रखना, कॉन्सोनेंट साउंड रिपीट होता है तो कॉन्सोनेंस होता है, लेकिन अगर वो कॉन्सोनेंट साउंड स्टार्टिंग में हो वर्ड्स के तो एलिट्रेशन होगा, लेकिन कॉन्सोनेंस में वो कहीं पे भी आ सकता है। तो यहाँ पे कौन सा, स, स, स और सा, ये आए हैं, तो हमने बोला यहाँ पे कॉन्सोनेंस भी है। वेल, अब हम बात करते हैं फोर्थ की। फोर्थ स्टेंजा में यहाँ पर बिहाइंड बार, तो बा साउंड रिपीट हुआ है और दोनों ही स्टार्टिंग लेटर है, स्टार्टिंग साउंड है, तो यहाँ पे एलिट्रेशन हो गया। अब आप कहेंगे यहाँ पे कंक्रीट और सेल भी है, लेकिन भैया ये कंक्रीट का का है और सेल का सा है, तो ये जो साउंड है स्पेलिंग मतलब लेटर सेम है बट साउंड डिफरेंट है, सो यहाँ पर एलिट्रेशन नहीं है। बिहाइंड बार्स दोनों में स्टार्टिंग साउंड बा निकल रहा है, तो यहाँ पर एलिट्रेशन हो गया। This is the last stanza. He, you know it very well, this is personification. Well, और यहाँ पर, अ, पंक्चुएशन मार्क दिया है, पंक्चुएशन मार्क दिया है, यहाँ पर पंक्चुएशन मार्क नहीं दिया है, तो यहाँ पर हो गया एंजाबमेंट। ठीक है, एंजाबमेंट हो गया। And star stares with his brilliant eyes, यहाँ पर आई वोवेल साउंड रिपीट हो रही है, तो रिपीटेशन ऑफ वोवेल साउंड क्या होता है, एसोनेंस होता है। तो कंप्लीट आपके Poetic device हो गए। अब चलो अब देखते हैं central idea of this poem.
In this poem a tiger in the zoo, यह कविता, इस कविता a tiger in the zoo में the poet tries to express, कवि व्यक्त करने का प्रयास करता है। क्या प्रयास करता है? The poet tries to express, क्या एक्सप्रेस करना चाहता है? The poor condition of a caged tiger, एक केज्ड Tiger मतलब एक पिंजरे में बंद से, अ, बाघ की दयनीय दशा को एक्सप्रेस करने का प्रयास करता है। ही कॉम्पेयर्स, वह तुलना करता है। तुलना दो चीज़ों में होती है, तो यहाँ पर दो बार लिखा होगा, दो, दो चीज़ लिखी होंगी, उनमें तुलना करता है। कैसे, क्या, क्या लिखा है? He compares the life of a caged tiger, वह केज्ड Tiger के जीवन की तुलना a tiger living in a natural habitat, प्राकृतिक परिवेश में रहने वाले एक चीते से करता है। मतलब एक चीता जो प्राकृतिक परिवेश में रहता है उससे पिंजरे में बंद चीता के जीवन की तुलना करता है। नेचुरल हैबिटेट, प्राकृतिक परिवेश, याद कर लेना। दैट इज अ जंगल, जो एक जंगल है। पोएट आगे कहते हैं, थ्रू दिस पोएम, इस कविता के माध्यम से द पोएट टेल्स अस, कवि हमें बताते हैं कि wild animals should be allowed to live freely in their natural habitat. The poet tells us, कवि हमें बताते हैं कि वाइल्ड एनिमल्स, जंगली जानवरों को अपने प्राकृतिक परिवेश में स्वतंत्रतापूर्वक रहने की अनुमति होनी चाहिए। ठीक है, आगे है not only human beings but also wild animals, ये सब्जेक्ट हो गया। लव फ्रीडम, आज़ादी से प्रेम करते हैं। कौन प्रेम करते हैं? नॉट ओनली, या ध्यान रखना, नॉट ओनली ना सिर्फ ह्यूमन बींग्स इंसान, बट ऑल्सो वाइल्ड एनिमल्स, बल्कि जंगली जानवर भी लव फ्रीडम, आज़ादी से प्रेम करते हैं। The life of captivity, captivity का मतलब होता है अधीनता या गुलामी, गुलामी का जीवन, अधीनता का जीवन। ब्रीड्स, जन्म देता है, रेज, इंटॉलरेंस एंड स्ट्रेस, क्रोध को, असहिष्णुता को और तनाव को। तो गुलामी का या अधीनता का जीवन क्रोध, असहिष्णुता और तनाव को जन्म देता है। मोर ओवर, इसके अलावा it is against the law of nature, यह प्रकृति के नियम, लॉ ऑफ नेचर के अगेंस्ट है, एंड इनह्यूमन, और इनह्यूमन है, इनह्यूमन का मतलब होता है अमानवीय। वेल, ये बहुत ही सिंपल दिया हुआ है। इसमें जो वर्ड प्रॉब्लम आएगी, वर्ड मीनिंग की जो प्रॉब्लम आएगी, उसके लिए मैंने यहाँ पर कुछ मीनिंग्स लिख रखी हैं।
आप इन मीनिंग को याद कर लें। नेचुरल हैबिटेट प्राकृतिक परिवेश, द लाइफ ऑफ कैप्टिविटी अधीनता गुलामी का जीवन, रेज क्रोध, इंटॉलरेंस असहिष्णुता, स्ट्रेस तनाव, ब्रीड्स जन्म देता है, केज Tiger पिंजरे में बंद चीता, कॉम्पेयर्स तुलना करता है। इन वर्ड्स को, इन मीनिंग्स को याद कर लेना, आपका Central idea बहुत ही अच्छे से याद हो जाएगा और जो क्वेश्चन एक्सट्रैक्ट बेस पे पूछे जाएंगे उसके आंसर भी आप लोग दे लेंगी। ठीक है, अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, आपके लिए अगर हेल्पफुल हो और आप इस तरह से और भी नोट्स चाहते हैं तो please subscribe this channel. Thank you.